कुअंर बेचैन, कविता की दुनिया का वो नाम जिसकी रचनाओं में सामाजिक भेदभाव और नफरत के माहौल को लेकर बेचैनी झलकती है, जिनकी कविताओं में प्रेम का सौंदर्य है, व्यवस्था की विद्रूपताओं पर तीखा व्यंग्य है और मुस्कुराते हुए गंभीर से गंभीर बात कह देने की अद्भुत कला है। बचपन से ही तमाम तकलीफें और एकाकीपन का दर्द झेलते कुअंर बेचैन साहब का मूल नाम कुंवर बहादुर सक्सेना है। हिंदी के विद्वान और तमाम नए कवियों के गुरु रहे अठहत्तर साल के कुंवर साहब ने पैंतीस से ज्यादा किताबें लिखी हैं, अनेक सम्मानों से नवाजे गए हैं और उनके कामकाज पर करीब तीस शोध ग्रंथ हैं। कविता की तमाम विधाओं में अपनी खास पहचान बनाने वाले कुअंर बेचैन का लेखन बदस्तूर जारी है और उनकी सक्रियता और सादगी सबसे बड़ी पूंजी है।
बेचैन साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
इतना लंबा सफ़र है आपका कविता में, आपके नाम को लेकर के ही कई लोगों में ये सवाल उठता है कि आखिर ये कुअंर बेचैन कैसे हो गए।
जब मैं हाई स्कूल में पढ़ा करता था तब से ही मैंने नाम रखा। वैसे मैं कविता जो है नवीं दर्जे से करने लगा था और पिछली ज़िंदगी जो है थोड़ी बहुत परेशानी से गुजरी थी। बचपन बहुत ही अभावों में गुजरा। दुर्भाग्य से पिताजी तब नहीं रहे जब मैं दो महीने का था। मैं अपने बहन बहनों के पास आ गया था। मेरा पालन पोषण उन्होंने किया। दुर्भाग्य से जब मैं छः साल का था तो मेरी माँ भी नहीं रही और बहन बहनों के पास ही पूरी तरह से हो गया। लेकिन इससे बड़ा दुर्भाग्य और रहा गया जा कर के कि जब मैं नौ साल का था तो मेरी बहन का भी देहांत हो गया। ज़िंदगी आंसुओं से भरी हुई रही। एक मज़े की बात आपको बताना चाहता हूँ कि जब नाइन्थ क्लास में था और मैंने कविता लिखनी शुरू की थी तो मेरी जो पर्सनल डायरी होती है, हर कवि की होती है, जो मेरी डायरी थी उसमें मेरा नाम था कुंवर बहादुर सक्सेना अश्रु। फिर मुझे लगा अश्रु बोलने में ज़रा असुविधा होती है तो मैंने सीधा सीधा कुंवर बहादुर सक्सेना आंसू ये उपनाम रख लिया। तो हाई स्कूल में जब मैं पढ़ता था तो उस समय मैं कविताएं, रुबाइयाँ वगैरह इस प्रकार से चतुष्पदियाँ लिखता था। तो उसमें एक चतुष्पदी अचानक आई और ये चतुष्पदी यूँ थी, चतुष्पदी कि मुझे दिन रात किसी वक्त भी राहत न मिली, मुझे दिन रात किसी वक्त भी राहत न मिली, मैं हूँ बेचैन मुझे चैन की आदत न मिली, मैं तो अपने लिए उस वक्त और कुछ कहता मगर चांद और सितारों की शहादत न मिली। तो मुझे लगा कि दूसरी पंक्ति जो अचानक आई, मुझे दिन रात किसी वक्त भी राहत न मिली, मैं हूँ बेचैन मुझे चैन की आदत न मिली, तो मुझे लगा माँ सरस्वती ने मेरा नाम भेज दिया, मैं हूँ बेचैन मुझे चैन की आदत न मिली। उसी दिन से मैंने अपना बेचैन उपनाम रख लिया।
आपको क्या लगता है कि कविता का जो पहले का जो स्वरूप था और आज का जो स्वरूप है उसमें किस किस तरह के बदलाव आए, और आपको क्या लगता है कि वो बदलाव ज़रूरी भी थे या स्वाभाविक थे?
ऐसा होता है कि कोई भी चाहे साहित्य हो, राजनीति हो, कोई भी चीज़ क्यों ना हो, जीवन की जो विभिन्न धाराएं हैं उन सबको ही अगर हम देखें तो परिवर्तन होता है अपने एक अनुसार। साहित्य में भी हुआ, राजनीति में भी हुआ, हमारे रहन सहन के तरीके में भी हुआ, हमारे जीवन भी सारा देखिए, जब से मोबाइल आए, सब चीज़ आई, तो कितनी तेज़ी से परिवर्तन हुआ। तो साहित्य के अंदर भी इस प्रकार से परिवर्तन हुआ। मैं ये मानता हूँ कि जो परिवर्तन होते हैं वो जीवन, क्यों समाज का दर्पण होता है साहित्य, तो समाज में जैसे परिवर्तन होते हैं वैसे साहित्य में परिवर्तन होते चले जाते हैं और होने चाहिए।
जो अतुकांत कविताएं, तुकांत कविताएं, अकविता आंदोलन, ये सो ये जो दौर थे उसमें आप किसको बेहतर मानते हैं और आज के दौर में क्या ज़रूरी है?
असल में हमारी ख़ास तौर से जो कविता की धारा प्राचीन रही वो तो वाचिक परंपरा की रही, लिखित परंपरा बात की है। पहले वाचिक परंपरा रही, चाहे मीरा जी, मीरा हैं जो गलियों में गाती फिर अपने, या कबीर जो हैं वो अपने तात पर बैठे हुए और गा रहे हैं, या सूर है तो अपने तारे पर गा रहे हैं चबूतरे पर बैठ करके। तो वाचिक परंपरा रही, साथ साथ वो लिखने वाले ने लिखते रहे उसमें। इस देश में ये देखा गया, ऐसा मैं महसूस करता हूँ कि यहाँ जी जो परंपरा है, परंपरा की जो नदी है, उसमें आप चाहे विचार की नाव डाल दीजिए तो तैरती हुई चली जाएगी, लेकिन विचार की, विचार में कोई भावना को डालिए जा करके तो मुश्किल हो जाता है। तो मुक्तिबोध हैं या और लोग हैं जो कि नई कविता के लोग रहे, उन्होंने एक देखा जाए तो उन्होंने बड़ा काम किया, ऐसा नहीं कि बड़ा काम नहीं था, लेकिन उनकी कविता सीमित रह गई, वो जनता तक नहीं पहुंच पाई। जो साहित्य जो है जनता तक पहुंचना चाहिए था वो नहीं पहुंच पाया। तो इसलिए मैं ये मानता हूं कि वो भी कविता ज़रूरी है पढ़ाने के लिए, पाठ्यक्रम के लिए, नई धाराएं आती हैं, सबका सबसे परिचय होना भी ज़रूरी है। लेकिन जो समाज से परिचय हो पाता है, जनता से परिचय हो पाता है, लोग से परिचय हो पाता है, वो उन कविताओं का हो पाता है जो कि होठों से होठों तक जाती है।
आज जैसे सोशल मीडिया का ज़माना है और ऐसा देखने में आता है कि हर आदमी कवि हो गया है, क्योंकि आप देखते होंगे फेसबुक पे या तमाम उस पे पता चलता है कि हर आदमी के अंदर से एक कविता फूट रही है और वो निकल रही है। उसमें आपको क्या लगता है कि क्या सचमुच कविता जो है हर आदमी के भीतर है और उसको अभिव्यक्त करने का जो तरीका पहले हुआ करता था उससे अब बेहतर माध्यम आ गया है और उसमें कितनी गंभीरता है, क्या है, आपको क्या लगता है?
ये सोशल मीडिया इस समय जो है उसने दोनों तरह का काम किया है। एक वे लोग जिनको कभी कोई मंच नहीं मिल पाता था, जो अच्छी कविताएं भी लिखते थे लेकिन उनको मंच ही नहीं मिल पाता था, इसलिए कि वो शायद मंच के अनुकूल उनकी आवाज़ नहीं होती थी, वो गा नहीं सकते थे वगैरह वगैरह। लेकिन अच्छे कवि होते थे, तो उनको वो स्थान नहीं मिल पाता था। अब सोशल मीडिया के माध्यम से, फेसबुक के माध्यम से, व्हाट्सएप के माध्यम से, जो भी सोशल मीडिया है उनके माध्यम से अब वो कविताएं उन पर डाल देते हैं और उनकी पहचान बननी शुरू हो जाती है। उसमें ऐसा भी है कि कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अभी नए नए शुरू होते हैं, उन्होंने अपना ग्रुप बना लेते हैं और ग्रुप में उन्होंने कविता डाल दी और आपस में सम्मानित भी होते आते हैं। यानी अभी पाँच सात कविता लिखने के बाद ये सम्मान व पुरस्कार भी मिल जाते हैं उन्हीं के अंदर ही। तो वो जो है ना, वो प्रवृत्ति थोड़ी सी अलग प्रकार की है। आ, लेकिन सोशल मीडिया से एक ये फ़ायदा भी हुआ है कि बहुत से लोग जो हैं, जैसे दोहा है, गज़ल है, गीत है, उस पर बातचीत करते हैं, उन्हें समझाते हैं, बताते हैं, वो डालते हैं तो उनकी कविताएं ठीक भी करते हैं उसमें, तो उससे एक घर बैठे बैठे ठीक हो जाते हैं।
आपने द्रौपदी पे एक महाकाव्य लिखा है आज के संदर्भ में जोड़ते हुए, तो आप उस द्रौपदी पर जो लिखा हुआ आपका जो महाकाव्य है उसके बारे में थोड़ा सा बताएं।
मैंने सन उन्नीस सौ छिहत्तर में शुरू किया, चालीस साल लगे मुझे इस, इस महाकाव्य को लिखने में। यद्यपि पैंतीस पुस्तकें मेरी प्रकाशित हैं, और भी और किताबें आगे निकलती चली गई, ये पीछे ये पिछड़ती चली गई, क्योंकि इसमें ज़रा ज़्यादा कंसंट्रेट होने की आवश्यकता होती है महाकाव्य में। मैंने ये माना, इसके तीन संदर्भ दिए। द्रौपदी को नाम ही मैंने प्रतीक पांचाली दिया उसका, पांचाली है लेकिन वो प्रतीक क्या है उसके। तो मैंने माना कि ज़िंदगी जो है हमारी वही द्रौपदी है।
आज के दौर में क्या कवियों की या साहित्यकारों की कोई भूमिका है कि आज जो मौजूदा सियासत या मौजूदा सत्ता है उसकी जो विसंगतियां हैं उसको लेकर के कुछ एक आंदोलन जैसा खड़ा किया जाए?
असल में क्या होता है कि कवि जो है कुछ तो व्यक्तिगत भी होता है, कुछ समाज से जुड़ा होता है, किसी राजनीतिक विचारधारा से जुड़ा हो सकता है, तो किसी एक धारा में नहीं रह पाता है कोई कवि भी। मैं कभी व्यक्तिगत हो जाता हूँ, प्रेम की कविता भी लिख सकता हूँ, ये भी एक जीवन का एक बहुत प्रधान अंग है, आदमी के भीतर प्रेम भी उपजता है, उसकी कविता भी लिखता है। समाज से जुड़ता है तो उसकी कविता भी लिखता है। जैसे मैंने प्रारंभ के दिनों में जो मेरी बहुत फेमस कविता हुई, बहुत प्रसिद्ध कविता हुई, फिल्में भी आई, कोख नाम की फिल्में, जितनी दूर नयन से सपना, जितनी दूर अधर से हंसना, बिछुए जितनी दूर कुंवारे पाँव से, उतनी दूर पिया तुम मेरे गाँव से। अब ये सन उन्नीस सौ इकसठ की लिखी कविता है, जब बी कॉम का छात्र था उस समय की। तो उस समय सामाजिक सरोकारों से इतना जुड़ा हुआ अपने आप को महसूस नहीं करता है व्यक्ति, लेकिन बाद में चल कर के जैसे हम प्रैक्टिकल ज़िंदगी में आए, नौकरी करी, गाजियाबाद में आए, दिल्ली के करीब आए, समाज को देखा, समझा, जीवन के संघर्षों से, बाद के संघर्ष जो होते हैं जीवन वाले, उन संघर्षों से मुलाकात हुई, तब मुझे लगा कि, तो ये भी कहा कि जो वक्त की आंधी से खबरदार नहीं है, कुछ और ही होंगे वो कलमकार नहीं है। आवाज़ है हम चीख हैं इस गूंगी प्रजा की, आवाज़ है हम चीख हैं इस गूंगी प्रजा की, हम कभी हैं किसी राजा के दरबार नहीं हैं। तो इतनी ये बात भी इसके अंदर आ, आ गई। तो इस तरह से होते होते परिवर्तन आता है।
आध्यात्मिक क्षेत्र की कविता भी पूरी तरह लिखी। कोरा कागज़ जीवन मोरा, आखिर है मोरे करम, पाती कैसे लिखूं, ये आत्मा की तरफ परमात्मा के लिए पाती लिखाई जा रही है। तो इस तरह से अनेक प्रकार की कविताएं, बस सामाजिक सौहार्द की कविताएं। हमने देखा समाज में विसंगतियाँ बहुत हैं, जाति जातियों के नाम पर, धर्म के नाम पर और विचारों के नाम पर मतभेद बहुत हैं, आपस में दीवारें खड़ी हो जाती हैं। तो हमने ये भी कहा कि दीवारों पर दस्तक देते रहिएगा, दीवारों में दरवाजे बन जाएंगे। हमें लगा कविताएं जो हैं ये दीवारों पर दी हुई दस्तक हैं, दरवाज़ों पर नहीं। वो दीवारें जो खड़ी हुई हैं लोगों के बीच में, फूल को खार बनाने पे तुली है दुनिया, सबको अंगार बनाने पे तुली है दुनिया, मैं महकती हुई मिट्टी हूँ खुली खुले आंगन की, मैं महकती हुई मिट्टी हूँ खुले आंगन की, मुझको दीवार बनाने पे तुली है दुनिया। तो दीवार बनाने पे तुली हुई है सारा संसार आप देख रहे हैं। इस समय बिल्कुल जितना हम लोग इकट्ठे होने चाहिए थे उतना हम बट रहे हैं। पूरा समाज, पूरी दुनिया बट रही है, अलग अलग खेमों में बट रही है। और ये आतंकवाद सब ये देखने में जो आ रहे हैं, तो ये सारी की सारी चीज़ें, मुझे ये भी लगा कि हर तरफ बारूद का मौसम कहाँ जा कर रहे हैं, हर तरफ बारूद का मौसम कहाँ जा कर रहे हैं, आदमी भी हो गया है बम कहाँ जा कर रहे हैं।
आज के दौर पे अगर आपको आपकी कोई कविता अभी लगता है कि आपने कुछ लिखी है तो आप थोड़ा बताएं हमें।
वही बात आ जाती है कि सब दौर देख लिए, सबके दौर देख लिए राजनीतिक दृष्टि से, तो अब आस्था कहीं बैठती नहीं जा करके। तो हमें लगता है कि अपनी सियाह पीठ छुपाता है आईना, सबको हमारे दाग दिखाता है आईना। अब आईना को मैंने आज के संदर्भ के नेताओं से लिया, अपनी सियाह पीठ छुपाता है आईना, आईने के पीछे वो कालिख लगी रहती है, तो अपनी सियाह पीठ छुपाता है आईना, सबको हमारे दाग दिखाता है आईना। इसका ना कोई दीन ना ईमान ना धर्म, इस हाथ से उस हाथ में जाता है आईना। दल बदलू मामला हो गया। तो ये है क्या, आ, हम टूट भी गए तो ये बोला ना एक बार, हम टूट भी गए तो ये बोला ना एक बार, जब खुद गिरा तो शोर मचाता है आईना।
चलते चलते कुअंर बेचैन साहब की एक धुन और लय के साथ कुछ हो जाए।
सूखी मिट्टी से कोई भी मूरत न कभी बन पाएगी, जब हवा चलेगी ये मिट्टी खुद अपनी धूल उड़ाएगी, इसलिए सजल बादल बनकर बौछार के छींटे देता चल, यह दुनिया सूखी मिट्टी है तू प्यार के छींटे देता चल, सूखी मिट्टी से कोई भी मूरत न कभी बन पाएगी। सूरज डूबा तो अंबर को दे गया सितारों के छींटे, मधुर ऋतु आई तो फूल बने मधुमस्त बहारों के छींटे।
सावन आया तो झूलों को मिल गए मल्हारों के छींटे, बादल भी मिटने से पहले दे गया फुहारों के छींटे। तू भी कुछ नई उमंगों से, अपने जीवन के रंगों से, हर नई सुबह को सिंदूरी श्रृंगार के छींटे देता चल। यह दुनिया सूखी मिट्टी है, तू प्यार के छींटे देता चल। सूखी मिट्टी से कोई भी मूरत न कभी बन पाएगी, जब हवा चलेगी ये मिट्टी खुद अपनी धूल उड़ाएगी। इसलिए सजल बादल बनकर बौछार के छींटे देता चल। ये दुनिया सूखी मिट्टी है, तू प्यार के छींटे देता चल, तू प्यार के छींटे देता चल, तू प्यार के छींटे देता चल।
बहुत बढ़िया, बहुत लिए बहुत बहुत शुक्रिया।